हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। aloevera का plant, जैसा कि आप जानते हैं कि सभी जगह पर घर पर बड़ी आसानी से उपलब्ध होता है और हर व्यक्ति ने इसे अवश्य ही देखा होगा, लेकिन काफ़ी कम लोग ही इसका hindi में नाम जानते हैं। आपको बता दें कि इसे खरीद कुमारी और ग्वारपाठा के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो इसके स्वास्थ्य में कई अनेक लाभ हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल तांत्रिक क्रियाओं में भी काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। जैसे कि अगर आपके जीवन में धन की बहुत ज़्यादा समस्या या शत्रु बहुत ज़्यादा आपको परेशान करता है, यहाँ तक कि सम्मोहन और vashikaran क्रियाओं में भी aloevera का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा किया जाता है, क्योंकि यह एक प्रकार की वनस्पति जड़ी बूटी कही जा सकती है। स्वास्थ्य में तो इसके अनेकों लाभ हैं, लेकिन आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इसके ऐसे तंत्रोक्त उपाय के बारे में जो बेहद खास और शक्तिशाली हैं। इस दुनिया में जितने भी पेड़ पौधे होते हैं, जितने भी वनस्पति होती हैं, हर एक वनस्पति, हर एक पेड़ अपने आप में एक विशेष रूप से खास होता है। हर एक पौधे में कुछ ना कुछ औषधि गुण होते हैं, उसका एक अदृश्य रूप से भी काफ़ी लाभ रहता है। हर एक पौधे की अपनी ही अदृश्य शक्ति होती है। आज इसी के बारे में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों आपको बता दें कि aloevera एक ऐसा plant है जो बिल्कुल सूखे में होता है और सूखे में भी अपने अंदर जल को संवाहित कर लेता है। बल्कि आपको बता दें कि इस वनस्पति जड़ी बूटी में एक ऐसी अद्भुत गजब की शक्ति होती है कि शारीरिक जितने भी विषैले तत्व होते हैं उन सभी को नष्ट कर देती है और शरीर को जो विषैले तत्व होते हैं वो इतने भयंकर और इतने खतरनाक होते हैं कि इन्हीं विषैले तत्वों के माध्यम से बड़ी से बड़ी बीमारियां इंसान को घेर लेती है, जो कि बड़ी से बड़ी दवाइयों से भी ठीक नहीं कर पाती। लेकिन वनस्पति और कुछ पेड़ पौधों में इतनी ज़्यादा शक्ति होती है कि केवल इनका इस्तेमाल करने मात्र से ही बड़ी से बड़ी बीमारियां भी बहुत तेज़ी से ठीक हो जाती हैं। दोस्तों आपको बता दें कि aloevera एक ऐसा plant है कि इसमें कम से कम तीन चार साल बाद एक फूल उगता है और इस फूल के तंत्रोक्त इतने ज़्यादा लाभ होते हैं कि ये सम्मोहन में, vashikaran में इस कदर इस्तेमाल होता है कि अगर इस फूल को पढ़कर आप किसी भी व्यक्ति को खिला दें तो ऐसे जो सामने वाला व्यक्ति है जिसे भी आप खिलाएंगे, यह जान लीजिए कि आपके विरुद्ध जा नहीं सकता, बल्कि जैसा जैसा आप उसे बोलते जाएंगे बिल्कुल वैसा वैसा ही वह मानता चला जाएगा। इस प्रकार से तंत्रोक्त क्रिया कार्य करती है। तो aloevera का जो यह फूल होता है नए पौधों में बहुत कम देखने को मिलता है और ये नए पौधे में बहुत ही कम निकलता है। लेकिन अगर तीन चार साल पुराना पौधा हो जाए तो उसमें बड़ी आसानी से एक फूल अवश्य ही निकलता है और वो भी उसी से निकलता है जो बहुत किस्मत वाला हो।
केवल उसी को ये फूल प्राप्त हो पाता है। ये बहुत ही कम देखने को मिलता है, लेकिन इसके इस्तेमाल किस किस क्रिया में होते हैं यह भी आप जान लीजिए। जहाँ भी आपको aloevera का फूल मिलता है तो तुरंत इसे प्राप्त करके अपने घर लेकर आ जाएं, क्योंकि इसके अनेकों लाभ हैं। जैसे कि अगर आपके जीवन में धन की बहुत ज़्यादा समस्या होती है तो इसी फूल को तोड़कर अगर आप माता लक्ष्मी को भेंट चढ़ा दिया जाए और वहीं पर बैठकर कम से कम इक्यावन माला से इस फूल को सिद्ध कर लिया जाए इस मंत्र के साथ, ओम श्रीम श्रीम नमः, तो इस मंत्र से ये वह फूल में जो बीज होते हैं, और यह भी बता दें आपको कि aloevera का जो फूल होता है उसमें बिल्कुल छोटे-छोटे बहुत ही महीन बीज होते हैं जो आपको दिखाई भी नहीं देंगे। तो बड़ी सावधानी से फूल को आपको तोड़ना है और माता लक्ष्मी को चढ़ाना है और इक्यावन माला ओम श्रीम श्रीम नमः मंत्र से जाप कर लेना है। उसके बाद किसी भी लाल कागज़ में रखकर इस पर लाल सिंदूर छिड़क कर इस कागज़ को फोल्ड करके इस कागज़ को फूल के साथ अपनी तिजोरी में रख लें। जिस भी तिजोरी में यह फूल रखा जाता है, व्यक्ति की तिजोरी कभी भी जीवन में खाली नहीं होती। यहाँ तक कि जो कोई भी व्यक्ति इसे सिद्ध करता है और अपने आप अपनी तिजोरी में रखता है तो उस व्यक्ति को कभी भी जीवन में धन की समस्या का सामना नहीं करना पड़ता। उसका जो मणिपुर चक्र है, अग्नि तत्व है, वह बलवान हो जाता है। अगर आप ध्यान से और गहराई से देखेंगे तो पाएंगे कि जल तत्व और अग्नि तत्व दोनों ही इस पौधे में समाहित होते हैं। यही वजह होती है कि इसका इस्तेमाल स्किन रिलेटेड समस्याओं में करा जाता है। शरीर से विषैले तत्वों को निकालने के लिए किया जाता है। इसका स्वाद इसलिए कड़वा भी होता है, बल्कि ये गंदे से गंदे चेहरे को भी एकदम से चमकदार बना देता है। यही इसकी खासियत है कि इसमें अग्नि तत्व और जल तत्व भरपूर मात्रा में होता है। जैसे ही हमने आपको ये तंत्रगुप्त क्रिया बताई है, इसे जो कोई भी व्यक्ति करता है उसके जीवन में धन की समस्या हो ही नहीं सकती। अगर आप कर्ज से बहुत ज़्यादा परेशान हैं तो इस क्रिया को आप कर सकते हैं और लाभ उठा सकते हैं। लेकिन सम्मोहन और vashikaran में कैसे इसका इस्तेमाल किया जाता है ये आप जान लें। अगर aloevera का फूल आपको प्राप्त हो जाता है और उस फूल को सामने रखते हुए कामाख्या देवी को इस फूल को चढ़ाया जाए और यह मंत्र का जाप किया जाए लगातार ग्यारह दिन तक, ओम नमो कामाख्या देवी अमुक में वशम कुरु कुरु स्वाहा। अगर इस मंत्र से ग्यारह माला भी इस फूल को पढ़ लिया जाए, अभिमंत्रित कर दिया जाए, या फिर लगातार ग्यारह दिन तक, इक्कीस दिन तक इस मंत्र का उस फूल को सिद्ध कर दिया जाए और उस व्यक्ति को खिलाया जाए जिसमें आपने आमुख में उस व्यक्ति का नाम लिया है। जैसे जो मंत्र हमने आपको बताया है, अमुक की जगह पर उसका नाम लेना है, उस व्यक्ति को यह फूल खिला देना है। अगर आप ऐसा कर देते हैं तो जन्मों जन्मान तक वो कभी भी आपसे धोखा नहीं नहीं कर सकता। आप चाहे उसके कितने भी खिलाफ हो जाएं, कितना भी परेशान क्यों ना करें, लेकिन फिर भी वो आपसे धोखा नहीं कर सकता। वो जो भी आप आप उसको बोलेंगे बिल्कुल वह वो वैसा ही करेगा जैसा आपने उसे हिप्नोटाइज कर दिया। और यह सम्मोहन विद्या होती है कि सामने वाले व्यक्ति को बुद्धि पर इस प्रकार से अपने प्रभाव को छोड़ा जाए कि सामने वाला व्यक्ति जो आपके खिलाफ या आपके विरुद्ध सोच सकता है उसी को ब्लॉक कर दिया जाए। तो इसी प्रकार से सम्मोहन की vashikaran की क्रियाएं काम करती हैं। दोस्तों, aloevera का जो फूल होता है बड़ा ही ज़्यादा छोटा सा होता है, लेकिन पूरा जो plant होता है, पूरा जो पौधा होता है, उसकी संपूर्ण शक्ति को वो अपने अंदर समाहित किए हुए होता है। दोस्तों, आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और हाँ फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching my video.